हेलो दोस्तों, मेरे चैनल LOCO GYAN में आपका स्वागत है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की सीरीज़ में ये मेरी फोर्टीनथ वीडियो है। इससे पहले मैं कन्वेंशनल लोको और थ्री phase लोको के जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं, टोटल उनकी जो तेरह वीडियोस है बना चुका हूँ। अगर आपने नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं थ्री phase लोको से related total hundred questions. M C P A कहाँ लगा है? M C P A baby compressor है जो कि न्यूमेटिक पैनल पर लगा होता है और कहाँ पर लगा होता है ये? मशीन रूम नंबर वन में होता है। सीसीबी लोको में आई जी थर्टी एट की चाबी की पोजीशन क्या होती है? तो सीसीबी लोको में आई जी थर्टी एट चाबी की पोजीशन वर्टिकल होती है। अगर ई सेवेंटी लोको पूछा हो तो उसमें क्या होती है? ई सेवेंटी में हॉरिजॉन्टल होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्क्वेंज ब्लोअर वन किसकी धूल को साफ करता है? तो स्क्वेंज ब्लोअर है ये देख किसको करता है? ऑयल कूलिंग ब्लोअर और जो ट्रैक्शन मोटर ब्लोअर है उसकी धूल को साफ करता है। अब क्वेश्चन ये आता है कि ओ सी बी वन है कि टू है, कौन सा है? तो आपने बस ये देखना है। देखिए स्केंज ब्लोअर वन है, मतलब वन है तो पीछे किस में लगा हुआ है ये? मशीन रूम नंबर वन में। बस आपने ये देखना है कि मशीन रूम नंबर वन में ओ सी बी कौन सा लगा होता है, ओ सी बी वन होता है, और टी एम बी कौन सा होता है, वो टी एम बी टू लगा होता है। तो ये आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थ्री phase लोको में दो ऑक्सिलरी कन्वर्टर आइसोलेट होने पर क्या होगा? अगर तो एक ऑक्सिलरी कन्वर्टर आइसोलेट हो जाता है फिर तो लोड की शेयरिंग हो जाती है, लेकिन अगर दो ऑक्सिलरी कन्वर्टर आइसोलेट हो जाते हैं तब मेन पावर ऑफ हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थ्री phase लोको में किस किसी आइसोलेट बोगी को द्वारा सर्विस में लाना हो तो कैसे लाएंगे? तो कंट्रोल इलेक्ट्रॉनिक्स को एक बार ऑफ करके ऑन कर देंगे हम। डी से ऑफ करेंगे, ऑफ से सी, सी से फिर ऑफ कर देंगे, तो कंट्रोल इलेक्ट्रॉनिक्स को ऑफ करके हम फिर से उसको ऑन करेंगे। पेंटो सिलेक्टर की किस पोजीशन पर पेंटो वन आइसोलेट होता है? देखिए पेंटो सिलेक्टर स्विच है, सिलेक्ट मतलब कि आप जिसको सिलेक्ट करोगे वो वर्किंग में रहेगा और जिसको नहीं सिलेक्ट करोगे वो नॉन वर्किंग में रहेगा। तो अगर आपने टू को सिलेक्ट किया है मतलब टू क्या है, वर्किंग में है और वन आइसोलेट हो जाएगा। तो आइसोलेट करने के लिए वन को आइसोलेट करने के लिए इसको टू पर करेंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन, लोको के स्टेटस कोड 92 का अर्थ क्या है? देखिए जो पहला डिजिट होता है वो बताता है, जो नाइन है तो पहला डिजिट बताता है कि कितने सब सिस्टम आपके आइसोलेट है कि नहीं है, और दूसरा डिजिट आपका बताता है कि प्रायोरिटी वन का फॉल्ट है कि प्रायोरिटी टू का फॉल्ट है। अब नाइन लिखा हुआ है तो मतलब कि कम से कम एक सब सिस्टम आइसोलेट है, अगर टू लिखा है तो मतलब कि प्रायोरिटी टू का कम से कम एक फॉल्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओ सी बी वन में अर्थ फॉल्ट होने पर किसी ऑक्सिलरी कन्वर्टर के आइसोलेट होने की संभावना रहती है। किस कौन से ऑक्सिलरी कन्वर्टर के आइसोलेट होने की संभावना रहती है? तो ओ सी बी वन का लोड किस पर रहता है? ऑक्सिलरी कन्वर्टर वन पे, तो इसके आइसोलेट होने की संभावना रहती है अगर अर्थ फॉल्ट आ जाता है। L S C E lamp जलकर क्या संकेत देता है? ये जलकर संकेत देता है कि कंट्रोल इलेक्ट्रॉनिक्स का जो तापमान है वो 70 डिग्री सेल्सियस से अधिक हो गया है। तो जब कभी एल एस सी का लैंप जलता है तब हम गाड़ी को खड़ी करके लोको को कूलिंग मोड में एनर्जाइज करके लोको को ठंडा करते हैं। थ्री phase लोको में कोक 125 किसका है? तो ये ट्रैक्शन कन्वर्टर नंबर वन का एयर सप्लाई का कोक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इलेवेंथ, CRO होने पर मतलब कि कैटल रन ओवर, कोई मवेशी वगैरह आ गया है, ठीक है, गाड़ी के सामने उसको उड़ा दिया है, तो लोगों को पायलट को सर्वप्रथम क्या करना चाहिए? तो क्या करेंगे? सबसे पहले फ्लैशर लाइट को ऑन करेंगे, ठीक है, ताकि जो सामने से आ रही है ट्रेन है उसको मतलब खतरे का सिग्नल देना है। हो सकता है कि जो कैटल है वो दूसरी लाइन पर गिर गया हो, तो इस वजह से फ्लैश लाइट को ऑन करेंगे, तुरंत गाड़ी को खड़ी करेंगे चेक करने के लिए बगल वाली लाइन को, और अपनी गाड़ी को चेक करने के लिए कहीं पर डैमेज तो नहीं हो गया, कहीं पर मतलब बीपी एंगल को वगैरह कहीं टूट ना गया हो, तो उस चीज़ की जांच करने के लिए गाड़ी को खड़ी करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फ्लैश फेलियर मोड का प्रयोग कब करते हैं? जब fault in angle transmitter of throttle का मैसेज आता है स्क्रीन पर, डीडीएस पर मैसेज आने पर जब ट्रैक्शन नहीं मिलता है या हाँ दोनों बोगी के बोगी मीटर शून्य दिखा रहे हैं, तब हम फेलियर मोड का प्रयोग करते हैं। और फेलियर मोड में कौन सा स्विच ऑपरेट करते हैं? तो वो है 152। नॉर्मल पोजीशन उसकी क्या होती है? नॉर्मल पोजीशन उसकी होती है राइट, जीरो होती है। और एबनो जब हम फेलियर मोड में प्रयोग करते हैं तो उसको वन पर कर देते हैं। लोको डेड मैन मोड में कब जाएगा? मतलब डेड मैन मतलब कि जो मैन है, जो लोको पायलट है, वो क्या कर रहा है, ऑपरेट नहीं कर रहा है एक तरह से। जब विजिलेंस को एक्नॉलेज करने के साधन जो कि पीवीसीडी है, मतलब उसने एक्नॉलेज किया है पीवीसीडी और पीएससी 60 सेकंड से अधिक समय तक दबा रह जाता है। होता है कि आपको जो पैडल स्विच है उसको ऑपरेट करके छोड़ देना होता है, लेकिन अगर दबा के रखते हैं तब अगर 60 सेकंड से ज़्यादा समय तक दबा रह जाता है तब ये डेड मैन मोड में चला जाएगा।
लोको। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टीन्थ, लोको के बीपी लीक टेस्ट के दौरान कितना बीपी प्रेशर गिराते हैं? तो पॉइंट फोर के जी का हम प्रेशर इसमें गिराते हैं, ठीक है। उसके बाद एल एन टी को, को बंद करके फिर हम पाँच मिनट तक इंतज़ार करते हैं, तो पाँच मिनट में पॉइंट सेवन के जी से ज़्यादा का प्रेशर ड्रॉप नहीं होना चाहिए अगर लोको का बीपी लीक टेस्ट कर रहे हैं। और अगर हम ट्रेन का बीपी लीक टेस्ट कर रहे हैं तो उसमें 1.25 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर से ज़्यादा प्रेशर ड्रॉप नहीं करना चाहिए पाँच मिनट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्थ, लोको को एनर्जाइज करते समय सस्पेंशन डैम्पर व हेलिकल डैम्पर में क्या-क्या चेक करना चाहिए? तो स्प्रिंग वगैरह में हम क्या चेक करेंगे कि सही होना चाहिए, मतलब कहीं से टूटा ना हो, क्रैक ना हो, या ऐसा ना हो कि दबाई हुआ है तो तभी हालत में ना हो, तो इसको चेक करेंगे। क्या होगा यदि, नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटीन्थ, क्या होगा यदि वीसीबी की बंद अवस्था में, मतलब गाड़ी चला रहे हो या खड़ी है, तो वीसीबी की बंद अवस्था में अगर बीएल की को हम पोजीशन डी से ऑफ पर कर दिया जाएगा तो क्या होगा? तो जब भी लोको को बीएल की को हम डी से ऑफ पर कर देते हैं तब लोको शटडाउन हो जाएगा। इसीलिए बोलते हैं कि जब भी आप गाड़ी चला रहे हो या ड्राइविंग मोड में लोको एनर्जाइज हुआ पड़ा है तो बीएल की को ऑपरेट करना मना है। Next question seventeenth, self hold mode में कितने समय तक जो कंट्रोल इलेक्ट्रॉनिक्स है वो ऑफ रहता है? तो सेल्फ होल्ड मोड क्या होता है, जब आप इस चाबी को बीएल की को डी से ऑफ पर करते हो तो लोको सेल्फ होल्ड मोड में चला जाता है। इसका प्रयोग हम कैब चेंज करने के लिए करते हैं, ठीक है। तो 10 मिनट तक का आपके पास समय होता है, तो 10 मिनट तक लोको जो है सेल्फ होल्ड मोड में जो कंट्रोल इलेक्ट्रॉनिक्स ये ऑफ नहीं ऑन आएगा, ऑन रहता है। उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन है एटीन्थ, थ्री फेज लोको में कंटिन्यूटी टेस्ट करते समय किस कोक को बंद करेंगे? तो जो कोक 70 है उसको बंद करेंगे। कोक 70 कौन सा है आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइनटीन्थ, सीसीबी लोको में कंटिन्यूटी टेस्ट करते समय मोड स्विच की क्या पोजीशन होती है? तो जब भी कंटिन्यूटी टेस्ट करना है तो मोड स्विच को हम टेस्ट पर रखते हैं। और मोड स्विच की कितनी पोजीशन होती है? चार होती है, लीड, लीड, ट्रेल और टेस्ट। इसके अलावा हेल्पर, हेल्पर मोड हम बैंकिंग लोको के लिए यूज़ करते हैं और वर्किंग लोको में जो है वो लीड पर होना चाहिए मोड स्विच और नॉन वर्किंग कैम में ट्रेल पर होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ग्राउंड मैसेज जो है कहाँ देखते हैं? तो ये डीडीएस में देखते हैं हम, डायग्नोस्टिक डेटा सेट। तो इसकी ये है फुल फॉर्म। नेक्स्ट क्वेश्चन है twenty one, three phase loco में ओ सी बी वन को सप्लाई किस कहाँ से मिलती है? ओ सी बी वन को किस कन्वर्टर से सप्लाई मिलती है? तो ओ सी बी जो भी ओ सी बी है उनको जो सप्लाई है वो ऑक्सिलरी कन्वर्टर वन पर उसका लोड होता है। Question number twenty two, O C B two का क्या काम है? तो ऑयल कूलिंग ब्लोअर है, ठीक है। तो ट्रांसफार्मर और जो ट्रैक्शन कन्वर्टर की जो हवा है उसको हवा के द्वारा ठंडा करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इक्विपमेंट टेम्परेचर हाई के फॉल्ट मैसेज आने पर किन ऑक्सिलरी की जांच करते हैं? तो थ्री फेज एवं सभी थ्री फेज और सिंगल फेज ऑक्सिलरी की जांच करते हैं अगर टेम्परेचर हाई हो जाता है। थ्री फेज लोको में पीटी फ्यूज़ चेक करने के लिए क्या सावधानी है? जब भी आपने पीटी फ्यूज़ चेक करना है तो उसके लिए कंडीशन है कि पेंटो बैठा होना चाहिए। नेक्स्ट है harmonic filter, question number twenty fifth, harmonic filter resistance कहाँ पर लगा हुआ है? तो ये लोको की छत पर लगा होता है, जालीदार देखा हुआ आपने। हार्मोनिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है twenty six, harmonic filter resistance two hot का फॉल्ट मैसेज आने पर कितनी देर के बाद वीसीबी को हम बंद करते हैं? तो पंद्रह मिनट के बाद हम वीसीबी को क्लोज करेंगे। Twenty seventh, harmonic filter cubicle में किस मशीन रूम में लगा होता है? तो हार्मोनिक फिल्टर क्यूबिकल ये मशीन रूम नंबर टू में लगा होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बहुत। थ्री फेज लोको में आग लगने का पता करने के लिए क्या लगाया है? तो आग पता करने के लिए फायर डिटेक्शन यूनिट लगा होता है प्रत्येक मशीन रूम में। ये एक एक स्मोक सेंसर लगा होता है। तो ये कहाँ पर होता है? एस बी टू में। नेक्स्ट है, एक स्मोक सेंसर के सेंस करने पर किस प्रायोरिटी का फॉल्ट आएगा? देखिए दो सेंसर होते हैं एफडीयू में, ठीक है, तो अगर एक हो जाता है फिर भी काम चल सकता है, मतलब कि प्रायोरिटी टू का फॉल्ट आएगा। लेकिन अगर नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि दोनों सेंसर जो है के सेंस करने पर अगर किसी प्रायोरिटी का फॉल्ट आता है, किस प्रायोरिटी का फॉल्ट आएगा? अगर दोनों सेंस करेंगे तो मतलब कंडीशन क्रिटिकल है, तो प्रायोरिटी वन का फॉल्ट आएगा।
Question number thirty one, fire detection unit faulty रहने पर किस प्रायोरिटी का फॉल्ट लोको में बना रहेगा? तो प्रायोरिटी टू का फॉल्ट बना रहेगा। थर्टी टू, आग लगने की सूचना लोको में किस सबसिस्टम से आएगी? तो फायर का सबसिस्टम कौन सा है? फिफ्टीन है, तो आपको पता नहीं, ये सब सिस्टम तो आपको याद होने चाहिए, ठीक है। जैसे स्पीडोमीटर है तो वो सिक्सटीन होता है, बैटरी का याद होना चाहिए जीरो नाइन होता है, ब्रेक का याद होना चाहिए टेन होता है। तो जो जो मेन मेन है वो तो आपको पता होनी चाहिए। थर्टी थ्री, आग लगने पर लोको को, लोको पायलट को सर्वप्रथम क्या करना चाहिए? देखिए क्रिटिकल कंडीशन है, आग लगने वाली है, लगी हुई है, तो ये क्रिटिकल कंडीशन है, तो इस केस में क्या होनी चाहिए? फ्लैश लाइट ऑन होनी चाहिए, गाड़ी खड़ी होनी चाहिए, तो सुरक्षा की कार्रवाई करते हुए हम आग को बुझाएंगे। Question number thirty four, priority one के फॉल्ट की सूचना किस लैंप से मिलती है? तो अगर प्रायोरिटी वन का फॉल्ट है तो एल एस एफ आई और बी पी एफ ए चलते हैं, ग्लो करेंगे ये। लेकिन अगर प्रायोरिटी टू का फॉल्ट है तो ओनली बी पी एफ ए यही ग्लो करेगा, तो ये लैंप चलता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, किस सब सिस्टम के आइसोलेट, आइसोलेशन की सूचना किस लैंप के लगातार जलने से जानते हैं हम? मान लेते हैं अगर कोई सब सिस्टम आइसोलेट हो गया तो जो एल एस एफ आई का जो लैंप है वो लगातार जलता रहेगा, ठीक है। तो इससे पता चलता है कि जो है कोई सब सिस्टम आइसोलेट हो गया है। तो किसी भी सब सिस्टम के आइसोलेट होने पर हम एंटर बटन दबा देते हैं। कूलिंग मोड में कौन सी ऑक्सिलरी चलती है? तो कूलिंग मोड में जो सिर्फ सिंगल फेस की 415 वोल्ट की है जो ऑक्सिलरी है, जिसमें आपके मशीन रूम के ब्लोअर आ जाते हैं, दोनों मशीन रूम के ब्लोअर और उनका स्क्वेंच ब्लोअर आ जाता है। तो टोटल ये चार जो सिंगल फेस की ऑक्सिलरी है ये काम करती है कूलिंग मोड में, जब कंट्रोल इलेक्ट्रॉनिक्स का टेम्परेचर 70 डिग्री सेल्सियस से ऊपर हो जाता है तब। Next question thirty eight, machine room blower कब काम करते हैं? तो मशीन रूम जैसे ही हम वीसीबी को हम तो वीसीबी के बंद रहने पर ड्राइविंग मोड में या कूलिंग मोड में, मतलब जब चाबी आपकी डी की तरफ होती है और या सी की तरफ बंद रहने पर, जब लोको मतलब आप कूलिंग मोड में भी काम करता है और ड्राइविंग मोड में भी काम करता है वीसीबी के बंद रहने पर। नेक्स्ट है कूलिंग मोड में कंट्रोल इलेक्ट्रॉनिक्स एमईसी की क्या स्थिति रहती है? तो कूलिंग मोड में जो कंट्रोल इलेक्ट्रॉनिक्स है वो क्या होता है, ऑफ रहता है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी, तो कूलिंग मोड में वीसीबी के ओपन होने पर क्या जांच करनी चाहिए? तो अगर कूलिंग मोड में आपने लोगों को एनर्जाइज किया हुआ है, ठीक है, और वीसीबी ओपन हो जाता है, तब ओ सी आर सेवेंटी एट की जांच करनी चाहिए, ओवर करंट रिले, तो इसकी जांच करनी चाहिए। नेक्स्ट है L S C E lamp जलने पर किस प्रायोरिटी का फॉल्ट आता है? टेम्परेचर ज़्यादा हुआ है तब प्रायोरिटी टू का फॉल्ट, फॉल्ट मैसेज वो आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी टू, कूलिंग मोड में O C R seventy eight relay drop होने पर क्या संकेत मिलेगा? तो उस केस में क्या होगा, वी सी बी तो ओपन हो जाएगा, O C R seventy eight energise हो गई है, ओवर करंट हो जाता है उसकी वजह से। और अगर वी सी बी ओपन हुआ है तो डी जे ओपन होने पर क्या हो जाती है, एल एस डी जे का लैंप जलता है। अगर वी सी बी क्लोज होता है तो एल एस डी जे बुझता है ना, तो ओपन होने पर क्या हुआ, वो लैंप जल जाएगा। थ्री phase Loco में कितने पावर कन्वर्टर लगे हुए हैं? तो पावर कन्वर्टर दो होते हैं, एस आर वन और टू। एस आर वन से सप्लाई जाती है ट्रैक्शन मोटर वन टू थ्री को, और एस आर टू से जाती है चार पाँच छः को। Question number forty four, traction converter किन किन भागों से मिलकर बना है? तो ये तीन भाग से मिलकर बना होता है, ठीक है, ये एन सी आर है, डी सी लिंक है और ए एस। तो यह तो आपको पता ही होता है, एक लाइन कन्वर्टर होता है, एक ड्राइव कन्वर्टर होता है, एक डी सी डी सी लिंक है। एस आर का काम क्या होता है, ट्रैक्शन कन्वर्टर का काम क्या होता है, उससे रिलेटेड जो बोगी है उनकी ट्रैक्शन मोटर को सप्लाई देना। बताया था मैंने, एस आर वन है तो वन टू थ्री को, एस आर टू है तो फोर फाइव सिक्स को जो ट्रैक्शन मोटर है उनको सप्लाई देना। फोर्टी सिक्स, बोगी को किन किन के द्वारा आइसोलेट कर सकते हैं? तो बोगी को आइसोलेट करने के दो मेथड हैं, या तो है बोगी आइसोलेशन स्विच जो कि 154 है, एस बी वन में लगा होता है, उस स्विच को ऑपरेट करने पर, या ट्रैक्शन कन्वर्टर की जो एम सी बी है उसको ट्रिप करने पर। तो ट्रैक्शन कन्वर्टर की जो एम सी बी होती है 127.1, हम उसको ट्रिप करके भी बोगी को आइसोलेट कर सकते हैं। कन्वर्टर आइसोलेट हो जाएगा तो बोगी भी आइसोलेट हो जाएगी पूरी की पूरी। अगर बोगी वन को हमने एमसीबी के द्वारा ट्रिप करना है तो कैसे आइसोलेट कर सकते हैं? तो बोगी वन को आइसोलेट कैसे करेंगे? तो ट्रैक्शन कन्वर्टर की जो एमसीबी है वो 127.1, उसको कंट्रोल इलेक्ट्रॉनिक्स को ऑफ करके हम ट्रिप करेंगे। तो देखिए ये चीज़ तो आपको पता ही होनी चाहिए कि कंट्रोल इलेक्ट्रॉनिक्स को ऑफ करके क्यों करना है, क्योंकि इसकी जो एमसीबी है वो एसबी में लगी हुई है, ठीक है, जो कंट्रोल क्यूबिकल है एस बी वन और एस बी टू में कोई भी अगर आपने स्विच या एमसीबी को ऑपरेट करना है तो उसके लिए कंडीशन है कि कंट्रोल इलेक्ट्रॉनिक्स ऑफ होना चाहिए।
नेक्स्ट है फोर्टी एट्थ, ऑक्सिलरी कन्वर्टर दो को एमसीबी के द्वारा किस प्रकार आइसोलेट करेंगे? तो ऑक्सिलरी कन्वर्टर टू की जो एमसीबी है वो है 127.2, पीछे टू है ना, तो ये ऑक्सिलरी कन्वर्टर टू है। तो इसकी एमसीबी को हम, इसकी एमसीबी कहाँ लगी हुई है, इसकी एमसीबी लगी होती है आपकी एच बी टू में, तो कंट्रोल इलेक्ट्रॉनिक्स को ऑफ करके ट्रिप करेंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन, ऑक्सिलरी कन्वर्टर तीन के आइसोलेट होने पर स्क्वेंच ब्लोअर वन को सप्लाई किस ऑक्सिलरी कन्वर्टर से मिलेगी? अगर आपने मेरी वीडियो देखी हो लोड शेयरिंग की तो उसमें आपको ये कन्फ्यूज़न नहीं होगी। तो तीन के आइसोलेट होने पर स्क्वेंच ब्लोअर ब्लोअर्स का लोड किस पर जाएगा? तो वन पे जाएगा। बताया था मैंने एक दो तीन, और वीडियो देखी हो आपने, तो एक आइसोलेट है तो इसको छोड़कर काउंटिंग में जो पहले आता है उस पर ब्लोअर्स का लोड जाएगा और जो बाद में आता है उस पर बाकी चीज़ों का लोड जाएगा। तो पहले वाले पे ब्लोअर्स का लोड जाएगा, ठीक है। तो वही अगर एक दो तीन, अगर तीन आइसोलेट है तो सबसे पहले कौन आता है? वन, तो वन पे ब्लोअर्स का लोड जाएगा। तो ऑक्सिलरी कन्वर्टर वन पे स्क्वेंच ब्लोअर है, इसका लोड जाएगा। Question number fifty, primary over current का मैसेज आने पर रिले और सी आर सेवेंटी एट को रीसेट करेंगे या नहीं करेंगे? यदि लोको की जांच में सब कुछ सामान्य मिलता है तो रीसेट कर देंगे, अन्यथा नहीं कर देंगे। आगे की जो पचास क्वेश्चन है वो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको समझाऊंगा। Thank you, video देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।